हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे बहुत गरंथों के बारे में क्योंकि यहां सभी प्रस्ण अक्सर पूछे जाते हैं इसके पहले मैंने आपको ब्रहमण गरंथों के बारे में बता दिया है ज तो आज हम लोग बहुत गरंथ की बात करेंगे और देखेंगे इसमें कौन-कौन से गरंथ आते हैं और उनसे हमें किस प्रकार की जानकारी प्राप्त होती है क्योंकि यहां से भी अक्सर प्रसंद पूछा जाता है तो यह भी जानना जरूरी है देखिए जब बहुत गरंथों की बात करते हैं तो बहुत गरंथों में सबसे महतपूर क्या है त्री पिटक सबसे महतपूर है बुद्ध की मृत्यु के बाद उनकी सिच्छाओं को संकलित करके तीन भागों में बाटा गया इन्ही को त्री पिटक कहते हैं तो एक्जाम में अगर आ जाता है कि बहुत गरंतों के विशाय में लिखिए या बहुत गरंतों से में क्या-क्या जानकारी मिलती है तो जैसे मैंने यहां पर लिखा है ऐसे ही आपको लिखते जाना है थोड़ा बहुत मैंने यहां पर सौर्टकट में लिखा है लेकिन आपको लिखते से मैं थोड़ा सा डिटेल कर देना है मैं आपको बताता रहूँगा तो सबसे महत्पूर क्या है बहुत गुरंथो में त्री पिटा का जब महत्मा बुद्धी जी की मृत्ति हुई तो उनकी सिछाओं का संकलन किया गया जो बाते उन्होंने कहीं आपको समजा आगया विने पिटक, अविधमे पिटक, अब हम इनको एके करके पढ़ेंगे, इनके अब देखे, तिरी पिटक के तीन भाग हो गए, सुथ पिटक, विने पिटक, अविधमे पिटक, अब हम बात करेंगे सुथ पिटक की, तो सुथ पिटक के भी कई भाग हैं ऐसे, फिर विने के थालो को देखेंगे जिए सबसे पहले की बात करते हैं कि यहाँ देख लीजिए सबसे पहले क्या है तो इसको द्यान में रखिएगा क्या है कि हम लोग पढ़ किया रहे हैं भी सूथ पिटक इसके कि टोटल 5 भाग सबसु हाँ सुथ पिटक के पाँच भाग कौन-कौन से दीघ निकाय, अंगुत्तर निकाय, खुद्दक निकाय, मन्जिम निकाय, स्युक्त निकाय, यह आपको याद रखना है और अगर पूछे कि सुथ पिटक में किस चीज की जानकारी मिलती है, तो इसमें महत्मा बुद्ध के उपदेशों की जानकारी मिलती है, जो उन्होंने उपदेश दिये हैं, जो उपदेश दिये हैं, उनकी जानकारी मिलती है, किस से? सुथ पिटक से अब देखे, सुद्पिटक के पांच भाग है, तो पहला है दीग निकाई, इसको दीरग नहीं बोलते हैं, ध्यान रखना, दीरगमत पोलना, यह दीरगलत हो जगा, दीग है, दीग निकाई में क्या है, यह बुद्ध के लंबे उपदेशों का संग्रा है, यह इसमें जो लं जाता है बड़े-बड़े एकजाम में, कि बुद्ध घोसने, सुमंगल वासनी, एवं सामंद पासादिका, नामक टीका, किस पे लिखा है, तो इसमें कई आपसर रहेंगे, दीग निकाई रहेगा, अंगुत्तन निकाई रहेगा, खुद्दक निकाई, मंझिम निकाई, त दो हजार से अधिक संचिप्त कथनों का संगर, मतलब छोटे-छोटे उपदेश हैं इसमें, और इसी में सोला महाजनपुदो का उलेख मिलता है, तो ये भी पूछा जा सकता है, कि सुद्ध पिटक के किस भाग में सोला महाजनपुदो का उलेख मिलता है, तो अंगुत्तर मंजिम कर चौर्था का साहज इस भी शुतुत का भाग पांच अंक हो क्लियर ईहिसमेृ किसका वडन मिलता है थो महात्मा बुद्धी जी के हुपधेशों का उनके सिध्धान तुपा अब देखे यहाँ पर मैंने कहा देख निकाए, अंगुत्त निकाए, खुद्दक निकाए तो हम खुद्दक निकाए के भी कई पार्ट हैं इसको देख लेते हैं इसके भी कई पार्ट हैं इसको भी हम लोग देख लेते हैं अभी आप सुद्पिटक में ही चल ले हैं, ध्यान में रखिएगा, खुद्दक ये तीसरा जो सुद्पिटक का तीसरा भाग है, खुद्दक निकाए, इसके भी कई भाग हैं, जैसे धम पद, सुद्तनी पद, उदान, बिमान वत्थू, पंत वत्थू, थेर गाता, थेरी ग था जातक, ये इतने भाग हैं, खुद्दक निकाए के, तो ये भी आपको याद रखना है, एक एक दो दो बार पढ़िए, ध्यान में रहे, ताकि एक्जाम में अगर यहां से प्रसन आता है, तो आप उसको लगा सके, धम पद, सुद्तनी पाद, उदान, बिमान वत्थू जातक, थेरी गाता, थेर गाता, पंत वत्थू, थोड़े नाम अजीब हैं, लेकिन आपको याद रखना पढ़ेगा, तो ये आपका जो था पहला समाप्त हो गया, पहला क्या मतलब, आपका है सुद्ध पिटक समाप्त हो गया, अब हम लोग विनै पिटक पढ़ेंगे, त पाति मोख, सुत विभंग और खन्धक, याद रखिए, पाति मोख, सुत विभंग, यहां विभंग होगा, और तीसरा है खन्धक, अब देखिए, अब यह जो दूसरा है, विनै पिटक का जो दूसरा भाग है, सुत विभंग, इसके भी दो भाग हैं, महा विभंग और वि विखनी विभंग और जो तीसरा पार्ट है विनेपिटक का खंदक इसके भी दो भाग हैं महावग चुलवग देखे यहीं से अक्सर प्रसन पूछे आते हैं तो इतना आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा अब देखे यह विभंग है तो यह विभंग के मुख आपका अकेला है अब देख लीजे यहाँ विनेपिटक में यानि इसमें बौध संग की स्थापना इवं संग के नियमों की विवेचना की गई है तो संग के जो आचार नियम है आचार का मतलब जो सदाचार की बाते बताई गई है कि संग में कैसे रहना है किस किस ची में मैंने आपको क्या बताई था कि महात्मा बुद्ध के उपदेशों का वर्डन मिलता है जो उन्होंने उपदेश दिये हैं जगह जगह पर तो विनेपिटक आपका हो गया अब हम लोग तीसरा बात करते हैं देखिए यहाँ देख लीजे सुद पिटक हो गया उपदेश जग हो आला विनेपिटक नियम वाला अब अभीधमिटक की बात करते हैं अ कि यह देखिए तीसरा है अभीधमियपिटक इसके निवन भाग है धम संग्ड़ी धात कथा यS से आप कर दिजे धम संग्ड़ी धात कथा युगल पंचती पठान यमक क्थावस्त बीभंग ये तो बिसिकली जो दार्षनिक पक्ष हैं, दार्षनिक शिधानत दिये थे हैं, उसकी जानकारी हमको अभीधम पिटक से मिलती है यह देखें, यहां भी वही पेज है, सेम, यहां थोड़ी सी जानकारी आइड कर दी गई है, तो इसको हम पढ़ लेते हैं देखे यह पिटक प्रस्न उत्तर की रूप में है किसके रूप में है प्रस्न उत्तर यह इसमें प्रस्न उत्तर बहुत सारे दिये गए है इस पिटक में बहुत धर्म के दार्शनिक पच्छ उद्गाटित होते हैं दार्शनिक पच्छ और इसके संकलन करता कौन है मोगली पिटक कितने होते हैं, तीन, सुध पिटक, विने पिटक, अभीधमे पिटक, फिर सुध पिटक के मैंने आपको परकार बता दी, उसमें कौन-कौन से खंड है, विने पिटक में कौन-कौन से खंड है, अभीधमे पिटक में कौन-कौन से खंड है, ये सब आपको जानकारी र इसमें नाकसेन तथम मिनांडर का वारतालाप है, ये मिनांडर यवन सासक था, हिंद युनानी सासक इसको बोलते हैं, इसी का नाम मिलिंद पन्हों भी है और मिनांडर भी है, तो चाहे मिलिंद पन्हों कही है, मिनांडर कही है, देखें इसमें हिंद यवन सासकों के विशे म में जानकारी मिलती है, सुचना मिलती है, और 75 परकार के वेवसायों का उल्लीक मिलिंद पन्हों में किया गया है, इसमें नंदो के मंतरी, भद्वन्साल стала का उल्लेक मिलता है, नंद्वंस आपने सुना होगा, नंद्वंस जिसका अंतिम सा सक coral था, घहना नंद, बहुत ही कु आली भासा में लिखा गया है नाकसेंद के द्वारा इतना आपको याद रखना है फिर एक और बुद्ध ग्रंत है इसको बोलते हैं बिशाधी मग इसकी रचना बुद्ध घोस द्वारा की गई है और बुद्ध घोस कौन थे बुद्ध ग्रंतों के महान टीका कार थे इन्हो अब यहां कुछ और रचनाओ के बारे में देखते हैं वसुमित्र द्वारा लिखित बिभासा सास्त्र बुद्ध धर्म का बिस्कोस है तो यह भी याद रखे बिभासा सास्त्र जो है वो बुद्ध धर्म का क्या है बिस्कोस है किसने लिखा है वसुमित्र ने और इसे बॉध धर्म की बाईबिल किसको कहते हैं बिभासा सास्त्र को बॉध धर्म का बेशुकोष को किसे कहते हैं बिभासा सास्त्र को किसने लिखा है इसको वसुमित्र ने ललित विस्तर की रचना किसने की है हरी भद्र हरी भद्र ने किसकी रचना की है ललित विस्तर की ये भी ए फिर देखिए वज्र सूची सौंद्रानंद तथा सार्पुत्र प्रक्रण की रचना असगोसने की जबकि प्रग्या पार्मिता सूत्र की रचना नागारजुन की यह सब बड़ बड़ एक्जाम में पूछे जाते हैं तो आप अगर आप बीए कर रहे हैं भी तो भी आप जा या फिर आप यूजी सीने डियारप का एक्जाम देना चाहते हैं तो वहां भी यहां से प्रस्न पूछे आते हैं तो प्रग्या पार्मिता सूत्र की रचना नागारजुन की वज्र सूची सौंद्रानंद उसारपुत्र की रचना असगोसनी की यहां पर कुछ और गरंतों के बारे में जानकारी देख लिजे दीपोंस महावंस नामक दो पाली गरंतों से मौरकाल के विशे में जानकारी मिलती है यह भी बहुत से संबंधित गरंत है दीपोंस महावंस बहुत धर्म के हीनियान संप्रताय का प्रमुगरंत कथा वस्तू है बहुत धर्म दो भागों कौन सा है ललित विस्तर और दिब्ययवदान जब स्था पुश्मितर सुंग के सासकों के बारे में जानकारी मिलती है जबकि ललित विस्तर में जिसको अहरिभादर ने लिखा है इसको इसमें क्या किया गया है बुद्ध को देवता मानकर उनके जीवन और कारों का चमतकारी को रड़न किया गया है तो यह भी प्रस्ण पूछा गया है कि बौत धर्म की कौन सी साखा कार करते हैं तो कौन सी साखा है तो महायान बौत धर्म की महायान साखा जो है वो बुद्ध को देवता या भगवान मानती है और उसके चमतकारी कारों का वड़न करती है तो यह ललित विस्तर में ही इसका वड़न किया गया है और ललित विस्तर कि से संबंदित है महायान सं परदाय से तो ये मैंने आज आपको थोड़ा बहुत जो भी गरंथ बहुत धर्म के थे ज्यादा गरंथ नहीं है इतने ही रहते हैं तो इसके बारे में आपको बता दिया अब आगे हम लोग कुछ जैन गरंथों के बारे में पढ़ेंगे उसमें भी बहुत ज्यादा गरंथ हैं थोड़े बहुत गरंथ हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ लेंगे फिर हम लोग आगे अपना जो है कि कुछ यात्रियों के बारे में पढ़ेंगे जैसे युनानी यात्रियाए चीनी यात्रियाए या आरब से जो भी यात्रियाए तो उनके बारे में हम लोग पढ़े क्योंकि वहां से भी प्रेसन पूछे जाते हैं तो अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए